नहीं भागते तो आपका भी गोड़ हाथ छटका देता लोग था, तोड़ देता था लोग।
बिल्कुल बिल्कुल वही वो हाँ वही हुआ था जो हमारे हमारे बाइक के साथ हुआ है हम तो किसी तरह अपना जान बचा के भागे हैं।
मैंने आपके कहने का मतलब अब*ला का इज्जत बचाइएगा तो चकनाचूर हो जाइएगा।
चूर हाँ एकदम बिल्कुल। बात नहीं कुछ बात नहीं कोई मारो साले को मारे साले को मारो माधर चौथ को मार ऐसे ही मारपीट होने लगा।
अच्छा।
हम भागते भागते अपना जान बचाए किसी तरह। रोज की बात ही हम आज सुबह में यहाँ सर, सर सफाई करने इस मंदिर का पहुँचे थे तब तक 10 20 25 लोग उसके समाज के उग्र होके आए और बोले कि हाँ आप हमारे मैटर में क्यों गवाही दे रहे हैं कि उस, क्यों उस विधवा की तरफ से आप बोल रहे हैं और बताइए कहाँ कि महिला को इंसानियत के नाते उसको नंगा करके पीटा जा रहा था। तो एक पत्रकार का इंसानी एक पत्रकार के साथ साथ हम इंसान भी हैं इंसानियत भी हमारे अंदर है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो किसी महिला को अगर नंगा करके पीटा जा रहा है तो उस समय पहला हमारा धर्म है कि महिला की इज्जत आबरू को ढकना बचाना। जो पहला धर्म हम महिला पूरा नग्न थी महिला को एक आध दस बीस लोग झुक के मार रहे थे महिला बचाओ बचाओ चिल्ला चिल्ला रही थी।
नमस्कार, मैं अशोक और आप देख रहे हैं sach ek mudda. झूठ से उठेगा पर्दा और सच दिखेगा, सिर्फ सच ही दिखेगा। इस वक्त हम raxaul प्रखंड के गुनाहा गांव में हैं और यहाँ से एक ऐसी घटना के बारे में हम आपको बताएंगे, सुनते ही आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। हालांकि इस वक्त हम दुर्गा माँ के स्थान में हैं, उसके बाद में पूरी घटना का प्रकरण हम आपको समझाएंगे। जरा देख लीजिए, ये जो वृक्ष जो देख रहे हैं किस तरह से बहुत सारा पुराना वृक्ष है, लेकिन यहीं पर बगल में एक माता का मंदिर है। जरा दिखाइए, ये माता का मंदिर है और आज नवरात्रि का समय चल रहा है। इस समय साफ सफाई मंदिरों के स्थान पर जहाँ जहाँ मंदिर है वहाँ चल रही है और यहीं पर साफ सफाई सुबह का टाइम था, चल रहा था, समय लगभग आठ से नौ हो रहे थे। उसी दौरान इसी गांव के पत्रकार Abhishek mishra जो साफ सफाई कर रहे थे और इसके पहले एक मामला में उन्होंने आई विटनेस हैं और उसी मामला को लेकर उन पर हमला हो गया। आखिर पूरा प्रकरण क्या है, पूरा मामला क्या है, उन्हीं से जानते हैं। चलिए हमारे साथ Abhishek mishra जी हैं, क्या कांड हुआ था यहाँ पर कुछ बताइए।
सबसे पहले तमाम दर्शकों को बहुत बहुत प्रणाम। देखिए हम भी एक स्वतंत्र पत्रकार हैं और अपना पत्रकारिता धर्म निभाते हुए मैंने एक विधवा महिला अब*ला महिला एक मजबूर महिला को मैंने बचाने का काम किया और उस महिला के साथ जो है उसके ससुर के द्वारा और ससुर के साथ साथ कुछ अन्य लोगों के द्वारा उसको प्रताड़ना प्रताड़ना किया जा रहा था उसके साथ मारपीट किया जा रहा था जिसको लेकर वह महिला एक चार सौ पैंतालीस तेईस raxaul थाना में कांड दर्ज कराई अपनी सुरक्षा के लिए। एक दिन बाद उसके ससुर गोवर्धन साजी के द्वारा उसके काउंटर केस कर दिया गया।
ठीक है, काउंटर की बात बात करेंगे, लेकिन महिला को आप कैसे बचाए, किस स्थिति में बचाया आप?
महिला पूरा नग्न थी महिला को एक आध दस बीस लोग झुक के मार रहे थे महिला बचाओ बचाओ चिल्ला चिल्ला रही थी आ, आ, आसपास।
लेकिन आखिर जब आप कह रहे हैं दस बीस लोग, आखिर उस महिला के साथ दस बीस लोग क्यों पड़े थे उनके उसके पीछे?
उस सबसे पहले कि उसके 2007 में उसके पति का हत्या हो गया था वो विधवा है तो वो अपना हक हिस्सा जो है पूछ रही है कि हमारे पति का हत्या कैसे हो गया अगर हो गया तो हमारा अभी जो बच्चा सब है उसका भरण पोषण कैसे होगा, इसको कौन खिला के पिलाएगा। इसके लो इसको लेकर अपने ससुर से जो है अपना हक हिस्सा वो मांग रही है, अपना संपत्ति खोज रही है, जिसके लिए उसके ससुर उसको पीट रहे हैं, दबाव बना रहे हैं कि तुम्हारा यहाँ कोई हक हिस्सा नहीं है, हमारा बेटा मर गया, तुम्हारा हक हिस्सा यहाँ से समाप्त हो गया।
नहीं, पत्रकार के काम है दिखाना, तो आप बचाने क्यों गए? गांव में तो बहुत सारे लोग थे बचाने के लिए, लेकिन आप क्यों गए, ये चीज हम जानना चाहते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। इसलिए कि महिला को इंसानियत के नाते उसको नंगा करके पीटा जा रहा था। तो एक पत्रकार का इंसानी, एक पत्रकार के साथ साथ हम इंसान भी हैं, इंसानियत भी हमारे अंदर है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो किसी महिला को अगर नंगा करके पीटा जा रहा है तो उस समय पहला हमारा धर्म है कि महिला की इज्जत आबरू को ढकना, बचाना, जो पहला धर्म हमने निभाया।
उसके आगे क्या कार्रवाई हुई?
उसके बाद महिला के द्वारा 112 को फ़ोन किया गया, महिला 112 की टीम मौका वारदात पर पहुंची, महिला को थाने लेके गई, उसका मेडिकल चेकअप हुआ। मेडिकल चेकअप होने के बाद महिला के द्वारा आवेदन दिया गया। महिला के मैं आवेदन में छः सात लोगों को नामजद अभियुक्त बनाई, हम लोगों को आई विटनेस बनाई कि यह लोग बचाया है, ये इन लोगों के द्वारा हम लोगों को हॉस्पिटल पहुँचाया गया है। लेकिन बड़ी ही दुर्भाग्य का बात है कि बिना जाँच पड़ताल किए raxaul थाना कांड संख्या 446 में जो वाई आई विटनेस है उन्हीं को जो है नामजद अभियुक्त कर देती है। आ वही कारण था कि आज हम लोग कल अनुसंधान हुआ था, कल यहाँ जांच की पदाधिकारी आए थे, हम जांच की पदाधिकारी के सामने हम अपना गवाही दिए थे। और गवाही जब हम दे दिए तो आज हम सुबह में हम इसको इस बात बारे में मालूम नहीं था, रोज़ की बात ही, हम आज सुबह में यहाँ सर, सर सफाई करने इस मंदिर का पहुँचे थे, तब तक 10 20 25 लोग उसके समाज के उग्र होके आए और बोले कि हाँ आप हमारे मैटर में क्यों गवाही दे रहे हैं, कि क्यों उस विधवा की तरफ से आप बोल रहे हैं, और बताइए कहाँ का इंसाफ है।
तो उसके बाद क्या हुआ आगे?
तो हमारे बाइक को जो है, हमारे पहले तो हमको बंधक बना दिया गया, उसके बाद हमारे बाइक को जो है पूरा तरह से फोड़ फाड़ के क्षतिग्रस्त कर दिया गया। किसी तरह ग्रामीण के सहयोग से हम यहाँ से बच के सुरक्षित गए हैं। बाइक तो आप देख रहे हैं कि बाइक का स्थिति क्या है, बाइक पूरा तरह से क्षतिग्रस्त है।
अच्छा, एक चीज़ जैसे आप कह रहे हैं कि वो लोग बंधक आपको बना लिए थे, तो फिर बंधक जब बना लिए थे तो आप भागे कैसे?
ग्रामीण लोग था, ग्रामीण लोग के सहयोग।
जब ग्रामीण लोग था तो फिर आपको बाइक को भी बचा सकता था, बाइक लेके आपको
हाँ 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 बाइक का चाबी मेरे पास चुकी था तो हमको ग्रामीण यहाँ से भगा दिया। और तब तक इन लोगों को पूरा मौका मिल गया बाइक को चकनाचूर कर देने का। बाइक लोग चकनाचूर कर दिया। जो 112 की टीम आई वहाँ घटनास्थल से बाइक को बरामद की है। हाँ बाइक हमारे घर पर उन उन लोगों के द्वारा, पुलिस के द्वारा हमारे घर पर पहुँचाया गया है।
बाइक आपके घर पे है अभी? अच्छा, आपके मामले में आप आवेदन आपकी तरफ से गिर गया थाने में, आवेदन दिया गया है, क्या आश्वासन मिला आपको?
जी, ये दिया गया आवेदन। जी, आश्वासन मिला है कि कार्रवाई किया जाएगा। करीब पचास लोगों को नामजद अभियुक्त बनाया गया, बीस लोग, बीस अज्ञात लोगों के ऊपर भी आवेदन दिया गया है।
जब हमला बोला लोग, उस समय कितने लोग आए थे उस हमले?
करीब करीब साठ सत्तर सौ से अधिक, सत्तर करीब में लोग थे।
सत्तर से आते आपसे कुछ बातचीत किया या पहले अचानक?
हाँ, कुछ बात नहीं, कुछ बात नहीं, कोई मारो साले को, मारे साले को, मारो माधर चौथ को, मार, ऐसे ही मारपीट होने लगा।
अच्छा,
हम भागते भागते अपना जान बचाए किसी तरह।
हम भी नदी की तरफ से आ रहे थे, तब तक देख रहे थे कि मैंने पाँच सात आदमी मिल के उसको सुनैना देवी को मार रहा है, विधवा को, बेचारी को।
हाँ, हाँ,
वो पूरा एकदम बदन पर एकदम नंगी थी, तो हमेशा गमछा रखते हैं। वो बेचारी का बदन दिख रहा था, तो हम अपना एक ठो गमछा था, देखिए नया खरीदे हैं, वो गमछा उसके शरीर को पूरा ढक दिए, उसको हम लोग बचा दिए। एक सवारे को टीम को फ़ोन करके हम पुलिस को हम लोग बुलवा दिए। पुलिस दोनों पार्टी को लेके गई।
आ, हम लोग को उसमें क्या की जो चश्मादीद गवाह के रूप में हम लोग को बना दी, जिससे
देखिए तो उनके ससुर के द्वारा जो कहा जा रहा है उसमें जो आवेदन है कि आप लोग का अवैध संबंध है उनसे?
जी नहीं, मेरा संबंध नहीं, उसका Abhishek mishra जी का संबंध बताया जा रहा है।
अच्छा, Abhishek mishra जी का।
जी। तो उस समय जब महिला का जब शादी हुआ तो Abhishek mishra उस समय पाँच बरस के थे।
हम्म। अच्छा।
सब आज भी आज भी वो लगभग अट्ठाईस तीस बरस के ज़्यादा के नहीं है, महिला बयालीस साल की है।
हम्म।
और उसका पत उसका जब शादी हुआ तब से और छः मिस छः साल का जो Abhishek mishra था, बताइए छः साल का बच्चा क्या कर सकता है?
अब बिल्कुल, देखिए आज की घटना के समय आप थे?
जी, आज की घटना के समय हम हम ही तो भगाए हैं उसको।
अच्छा।
चाबी उन्हीं के पास था, चाबी हमारे पास रहा था तो हम गाड़ी भी भगाते। इ- इनको किसी तरह हम भगाए, हम उन लोग से बोले कि भाई छोड़िए अभी मामला ये ठीक काम नहीं है। अगर गवाही दिया है किसी औरत का, यदि अब*ला का अगर इज्जत उठ रहा है, गवाही दिया है तो कौन गुनाह किया है? किसी तरह उसको मैंने हम लोग दो तीन आदमी और भी थे मेरे साथ में। इस।
यानी हम कह सकते हैं अब*ला का इज्जत बचाइएगा तो आप भी चकनाचूर हो जाइएगा। जैसे इस गांव से एक घटना सामने आई है, लेकिन Abhishek mishra का बताया जा रहा है उनके ससुर के द्वारा जो केस एफआईआर दर्ज किया गया उसमें बताया गया कि इनका अवैध संबंध उस महिला के साथ है कि सच्चाई का बात होना चाहिए और सच ही होना चाहिए।
तो चाहते बिल्कुल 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 बिल्कुल।
लेकिन आप जो आवेदन उनके प- अ, ससुर के द्वारा पड़ा है उसमें बताया गया कि आपका अवैध संबंध है, इसमें कितनी सच्चाई है?
उनके उनके पतोह का जो है मेडिकल चेक करा लिया जाए, मेडिकल चेक से साफ स्पष्ट हो जाएगा, उनके मोबाइल फ़ोन का नंबर का जांच करा लिया जाए, उससे स्पष्ट हो जाएगा कि हम लोग का कितना मजबूत संबंध है, साफ स्पष्ट हो जाएगा उससे।
हम्म।
जो जिस समय उसके कोई नाता नहीं, जिस समय उसके पति का हत्या हुआ था उस समय हम एकदम छः से सात साल के हम बच्चे थे।
यानी आप कह सकते हैं दूर दूर तक नाता नहीं है। हाँ। हम्म।
हम लोग हमको याद भी नहीं है घटना की कब उसके पति का हत्या हुआ है कि आत्महत्या हुआ है, कैसे क्या हुआ है, हमको ये बात जानकारी भी नहीं है। आज जब जो आदमी हमारे ऊपर केस किया है वो हमारे शिक्षक भी रहे हैं, गोवर्धन साहब हमको पढ़ाए भी हैं, नौ दस साल तक पढ़ाए हैं, नौ दस साल तक पढ़ाए हैं हमको। वो गोरखपुर उनके मोहन प्रकाश बेरी की उनका इला-
यानी नहीं भागते तो आपका भी गोड़ हाथ छटका देता लोग था, तोड़ देता था लोग।
बिल्कुल बिल्कुल वही वो हाँ वही हुआ था जो हमारे हमारे बाइक के साथ हुआ है। हम तो किसी तरह अपना जान बचा के भागे हैं।
मैंने आपके कहने का मतलब अब*ला का इज्जत बचाइएगा तो चकनाचूर हो जाइएगा।
चूर हाँ एकदम बिल्कुल यही हाल है।
ये कहाँ का नियम है? ऐसा तो है नहीं।
तो वही हाल है, आप लोग देख रहे हैं
ऐसा नहीं ना कि आप झूठ बोल के उन लोगों पर आरोप लगा रहे हैं।
आपके सामने मेरे मेरे पास डॉक्यूमेंट है, देख रहे हैं कि वो, अ, आपको डॉक्यूमेंट हम दिखा रहे हैं, देखिए एफआईआर दिखा रहे हैं, कांड संख्या 445 का एफआईआर है, उसके बाद काउंटर 446 का एफआईआर है। जो आई विटनेस है, आप भी कल किसी केस में आई विटनेस बनिएगा, कहीं गवाह दीजिएगा कि हमारे पत्रकार साथी का माइक छीन लीजिएगा तो उसके उप-, उसके चलते आपके ऊपर भी केस हो जाएगा। तो आए दिन हो रहा है, कभी ठेकेदार को मारा जा रहा है, कभी पत्रकार को मारा जा रहा है, कभी दरोगा को मार दिया जा रहा है।